नमस्कार सात्यों गुड मॉर्निंग्स सुप्रबात आपके साथ मैं मैं इश्कुमार और हमारी चोर्ष सेलेक्शन mcq test series का यह पार्ट टू है जो आज हम डिसकस करेंगे ठीक है यह जितनी भी अपकमिंग एक्जाम है यूपी पीस्ट स्टाप नर्स एंस नहीं उन सभी के लिए यह mcq series important होने वाली है तो आगाज कर दिया है यह आगाज कर दिया है अपनने शुरुवाद हो हो चुकी है ठीक है पहला क्वेशन देखते है इसमें बायो केमिकल एटियोलोजी ओफ एल्जी मेर्स डिजीज डिजीज का बायो केमिकल एटियोलोजी कारण होता वो क्या है इसमें आपको बताना option है आपके सामने है एपिनेफरिंस एसाइटल कोलीन जिसको शोट में एसीज भी गोलते हैं एसीज सेरोटोनिन एंडबामीन तो एल्जी में डिजीज जो हती है वो एक डिमेंशा का मोस्ट कुमन टाइपस होता है और इसमें मेमोरी लोज होती है ठीक है तो इसका जो जवाब बनेगा वो ब कर सेरोटोनिन बढ़ता है धें उस कंडीशन मेर मैंडीज होने कीच आता है और जब इसका अभूक्र उप्रेस्ट यmb झेION बात करते हैं डोपामीन की जब पेशेंट डोपामीन में कम या ज्यादा होती है तो इसमें सीजिफेनिया देखने को मिलता है ठीक है और सबसे प्रोटेंड है एफिन अफ्रिंग जिसको नॉन एडिनलिन्स भी कहते हैं ठीक नेक्स्ट क्वेशन देखेंगे अपन सेगंड क् डाइगोनुस और्गेनिक मेंटल डिसोडर इच और्गेनिक मेंटल डिसोडर को डाइगोनुस करने के लिए इसमें से कौन सा बेस्ट टेस्ट है ऑप्शन बेंडर गेस्टल टेस्ट सेंटेंस कम्प्लिशन टेस्ट रॉस चार्ड टेस्ट या थेमिटिक एप्रिशन टेस् तो इसका जो जवाब होगा वो होगा बेंडर गेस्टल टेस्ट जोकि mental disorder जितने भी mental disorder होते हैं और्गिनिक mental disorder होते हैं जिसे डेलेरियम होगा डिमेंशा तो उसको डाइगनोस करने के लिए टेस्ट काम मिले जाता है बेंडर गेस्टल टेस्ट थिक अब इसको एक्स्पियंशन से समझते हैं कि बेंडर टेस्ट बेंडर गेस्टारल टेस्ट इजे साइक लोजीकल टेस्ट यूज़ बाई एंटल हेल्थ प्रोपेशनल डेट असे यूज्वल मोटर फंक्शनिंग्स डवलोपमेंट डिसोडर एंड नियूरोजिकल इंपेर्मेंट इचिल्डन एज ओल्डर एन अडल्ट ठीक है और पात करते हैं सेंटेंस कम्पेशन टेस्ट की तो यह टेस्ट किया जाता है डाइग एक मेंटल डिसोडर को डाइग्नोस करने के लिए टेस्ट गया जाता है ठीकंड देकंड देकेगा पन रिवर्सिवल डिमेंशिया इसी निना कि रिवर्सिवल डिमेंशिया किसमें देखा जाता है आपके सामने option ते ऑप्छीन और तीसरा है यह अलिम्जिमेर्स टोर्ता है में होता है मिकजी डिमा क्या होता है मिकजी डिमा हाइपो थाइरोडीजिंग की कंडिशन होती है जिसमें थाइरोड हार्मोन होते हैं उसका हाइपो सिक्रेशन हो जाता है उसका कम निकलते हैं ब्लड में तो उस कंडिशन में हाइपो इसमें मिकजी डिमा हो जाता है ठीक है तो इसकी वजह से यह होने के चाहसे हैं नेक्स गवेशन्ट देखेंगे अपन फॉर्थ कि शाइकोजैनिक अमेश्या क्रेक्टराइज भाई साहे को जैनीजाइज कि क्या विश्यृषता होती है व कटाना है आपके सामने आगे की जो मेमोरी होती है जो उसके याद हो पिछले जितनी भी बाते हैं जितनी भी उसकी यादास थे वो सब क्यांति के बात और नीवाला मोस्ट ओफ एमनेस्ट छो जो उता है वो रेट्री एमनेस्ट होता है इसे ने टेक्ञें आपनवावडिंग ऑफ कॉंसेसने ते फिचर ओफ बार बार पूचा जानेवाला क्विश्चन से बहुत धमा के दार घ्र क्विश्चन से ही ए क्लावड of consciousness यह feature of किसका feature होता है options जिसका राइड आंसर होगा वो delirium delirium जो हता है वो cloud in consciousness होता है जबकि demensia जो हता है वो memory loss से होता है इसमें क्या होता है memory loss होती है तो यह दोनों की एक इस और शबरनस और इस्टर्बेंच और सिन्भेनच पहले और कि दोटेस्न रह किस टाइप के साइकोसिस में देखा जाता है किस टाइप के डिसोडर मź देखाए आ liquidity यह जो बता रहा है इसमें औरिटेशन, मेमोरी और इंटलेंची यह दोनों तीनों देखे जाते हैं और पर उसके छोड़नद राता है जिसमें मेनिया और डिसोडर फिहाए जिसमें मेनिया और डिप्रियों होता है साथा वा है शीए गॉर्ष कॉमन कोज अब दिमेंशा का मोस्ट कुमन कॉन कर भेस अब डिसकोस किये आपकर ने सका मुस्ट कॉमन कोज रहता है एंटिमिया टीजीज टीक मैं जुमें डीजीज में क्या होता है जो ACH इस निरो ट्रांस्मेटर होता है उसका लेवल डिक्री ज़ा जाता है इस कंडिशन में ठीक एक्ट क्वेशन देखेंगे अपन एट क्वेश्चेंज इनने बव्लेक्चндेटर एका aurigilive disease इनमें से कुंसा aligilive disease का एक फीचर है यह आपको बताना है आपके सामने primitive memory loss, recent memory loss, recent and past memory loss, senhor global memory loss तो जो aligilive disease होती है उसमें memory loss होती है पर किस types की होती है तो वो होती है recent and past memory loss आपको ये बिल्कुल ध्यान रखना है क्योंकि इसी तरह की questions आपकी exam में पूझे जाएंगे ठीक है next question देखेंगे आपन cognitive behavior therapy deal with cognitive behavior therapy जिसको short में CBT भी कहते हैं CBT किसके साथ deal करती है ऑप्शन एंकॉंसेस मोटीर्स माल एडेप्टिव एसेंप्शन स्यूडो डाइनेमिक कॉंफिलिक्ट या एमोशनल कॉंशेस्टेंस और ओटोमेटिक्स थॉट्ट्च कॉमुनाइटिव ब्यूर थेरेपी डिल करती है माल एडेप्टिव एजेप्शन के साथ ठीक है तो इसका राइट आंसर यह होगा बी नेक्ट वेशन देखेंगे आपन तैन्ट विच आप देखेंगे आपन त इसका जवाब आपको देना है एक्ट्ष ब्रेंट संड्रों किक शींड्रों सहरती है अध्रिंच की और नेक्टाइशन क्यूरया रिख आनकि यह ब्रंक पर देखा जाता है कहाँ पर इसको रखा गया है option से यह आपको बताना इसका जवाब F0 से F09, F20 से F29 और F30 से F39 या all of the जवाब आपको नीचे comment box में comment करना है 11 और 12 questions का जवाब ठीक है अब पिछले part 1 का जो questions हमने आपको बताये थे questions उसका जवाब देखते हैं उसमें एक question था ICD-10 किसके द्वारा दिया गया है तो ICD-10 दिया गया है WHO के द्वारा और DSM-5 दिया गया है तो आप नीचे comment box में भी comment करें सेकते हैं thanks for watching मिलते हैं नए वीडियो में